AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, हम लोग आजकल लाइट चैप्टर पढ़ रहे हैं। लाइट चैप्टर में जो है आप रिफ्लेक्शन, Refraction ये सारा कुछ पढ़ चुके हैं, पावर ऑफ लेंस पढ़ लिए, और microscope में Simple Microscope, Compound microscope और Telescope, और magnifying power of telescope and micro क्या कहते हैं microscope, इनका फार्मूला भी आप पढ़ चुके हैं। तो अब हम इस पर जो है इम्पोर्टेंट जो Numerical है उनको पढ़ते हैं आज, ठीक है। और इन वीडियो को अगर देखना है तो ऐसे तो हम डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे देंगे इसके प्लेलिस्ट की, जिससे आप जाकर आसानी से उन टॉपिकों को पढ़ सकें। मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं। तो हाँ, एक चीज़ प्लीज़ चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट करिए, और ऐसी वीडियो आपके सामने बराबर आती रहेगी जो कि आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड होगी, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जो कि निश्चित तौर पर पूछे जाएंगे। चलिए हम आज पढ़ते हैं Microscope पर डिपेंड Numerical, उसके Magnifying Power पर डिपेंड जो Numerical आते हैं उनके बारे में। क्वेश्चन है कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी के रूप में प्रयुक्त उत्तल लेंस की फोकस दूरी 5 सेंटीमीटर है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी ज्ञात करनी है और सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता आपको 6 दिया गया है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप फाइंड कर मैंने क्या क्या आपको गिवन में है, दिया क्या है, उसको नोट कर लीजिए। देखिए फोकस दूरी जो है, फोकस दूरी को एफ से डिनोट करते हैं, एफ की वैल्यू कितना दिया है 5 सेंटीमीटर, नोट कर लीजिए। और आवर्धन क्षमता को एम से व्यक्त करते हैं, एम की वैल्यू कितना दिया है 6। आपसे पूछा क्या है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, डी की वैल्यू पूछा है, डी की वैल्यू जो है कितना होगी, क्वेश्चन मार्क ही आपको फाइंड करना है। अब आप जो है इसका फार्मूला, सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का फार्मूला क्या होता है, M equal one plus D upon F होता है, one plus D upon F होता है। इसी पर आप वैल्यू पुटअप कर दीजिए। देखिए एम कितना है 6, और 6 इक्वल हो जाएगा one plus D upon five.
वन इधर ट्रांसफ़र कर दीजिए, मैंने इनका ट्रांसफ़र इधर उधर कर दीजिए, तो डी अपान फाइव की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स माइनस वन, और डी अपान फाइव इक्वल हम बोल सकते हैं फाइव, और डी इक्वल ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। यही डी जो है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी हो गई। इसकी वैल्यू कितना आई, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ओके, तो ये जो है सरल सूक्ष्मदर्शी पर आधारित क्वेश्चन है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए Compound microscope पर डिपेंड है। एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अवदृश्य को अभिनेत्र लेंसों की फोकस दूरियां आपको दी गई क्रमशः चार मिलीमीटर व पच्चीस मिलीमीटर है। यदि एक वस्तु को अवदृश्य के फोकस से जीरो पॉइंट टू मिलीमीटर आगे रखा जाए तो अंतिम प्रतिबिंब पच्चीस सेंटीमीटर दूर बनता है। तो सरल सूक्ष्म क्या कहते हैं, उस सूक्ष्मदर्शी की संपूर्ण आवर्धन क्षमता आपको ज्ञात करनी है, कितना होगी। चलिए आपको यहाँ सबसे पहले जब भी क्वेश्चन आए Numerical को सॉल्व करने से पहले आप उसको पढ़िए, उसके बाद देखिए क्या क्या आपको दिया है, तब आप डिसाइड कर पाएंगे कि क्या पूछा है और उसका फार्मूला आप लिख लेंगे तो सॉल्व कर सकते हैं। देखिए गिवन में अवदृश्यक लेंस की फोकस दूरी, अवदृश्यक लेंस की फोकस दूरी मीन्स ऑब्जेक्ट लेंस की जो फोकल लेंथ होती है उसे उसको किससे व्यक्त करते हैं, एफ ओ से व्यक्त करते हैं। तो एफ ओ की वैल्यू कितना दिया है, चार मिलीमीटर, और एफ ई नेत्रिका अभिनेत्र लेंस या नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी कितना दिया है, फोकल लेंथ पच्चीस मिलीमीटर। अब प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है ये नहीं दिया है, क्वेश्चन मार्क कर लीजिए। वस्तु लेकिन कहाँ स्थित है ये आपको बताया है कि अवदृश्यक के फोकस बिंदु से जीरो पॉइंट टू मिलीमीटर आगे, ये आपको दिया है। इसका मतलब यू कितना हो जाएगा, minus four plus zero point two add कर दीजिए, हो जाएगा minus four point two millimetre. और अंतिम प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, पच्चीस सेंटीमीटर। तो पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी को आपको बताया गया कि इसे ही स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कहते हैं। तो डी की वैल्यू पच्चीस सेंटीमीटर, ये चूंकि सब जो भी दिया गया है वो मिलीमीटर में, तो इसको भी मिलीमीटर में ही चेंज कर लीजिए, ऐसा नहीं कि कुछ मिलीमीटर या कुछ सेंटीमीटर, तो सभी को एक ही यूनिट में लेकर चलिए, तो दो सौ पचास मिलीमीटर हो जाएगा। ठीक, वन सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर होते हैं तो पच्चीस सेंटीमीटर कितना हो जाएंगे, पच्चीस इंटू टेन कर दीजिए, दो सौ पचास मिलीमीटर।
एम की वैल्यू पूछा है, एम की वैल्यू क्वेश्चन मार्क कर लीजिए। अब लेकिन आपको वी ओ नहीं पता है तो वी ओ पहले फाइंड करिए। अब यू वी और एफ में रिलेशन जानते हैं लेंस के लिए, तो लेंस के फार्मूले से one upon V minus one upon U equal one upon F. तो यहाँ क्योंकि अदृश्य के लिए सभी है तो one upon V O minus one upon U O equal one upon F O से one upon V O equal हो जाएगा वन अपान फोर माइनस, मैंने ट्रांसफ़र कर दीजिए इसको, माइनस उधर जाएगा तो एफ की वैल्यू पता है, मीन्स अगर ट्रांसफ़र करें देखिए one upon V O equal हो जाएगा one upon F O plus one upon U, यही हो जाएगा। तो one upon F O, F O की value four, one upon four minus U O की वैल्यू कितना आप फाइंड किए हैं फोर पॉइंट टू, माइनस में है तो इसलिए one upon four minus one upon four point two. Solve कर लीजिए, आ जाएगा zero point two upon four into four point two, या इसे आप सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कर लीजिए, वी ओ की वैल्यू आ जाएगी एट्टी फोर मिलीमीटर। तो ये तो अब आप, अब आप के आवर्धन क्षमता ज्ञात करने के जो लिए सभी चीज़ें मिल चुकी हैं। यू ओ फाइंड हो गया है, वी ओ फाइंड हो गया है, एफ ओ फाइंड हो गया है, एफ ई फाइंड हो गया है। अब आप उठा के फार्मूले पर इसे रख सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखा जाए कि कहाँ बना है प्रतिबिंब, अंतिम प्रतिबिंब डी पर बन रहा है, डी मीन्स स्पर्श दिश की न्यूनतम दूरी पर बन रहा है। तो आवर्धन क्षमता का फार्मूला, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का फार्मूला क्या होगा, minus V O upon U into one plus D upon F E. अब इसी पे वैल्यू पुटअप करना है केवल बस, इक्वल माइनस वी ओ कितना निकला है एट्टी फोर अपान यू ओ कितना है फोर पॉइंट टू और ब्रैकेट में वन प्लस डी की value two fifty upon twenty five F E की वैल्यू। सॉल्व कर दीजिए, माइनस ट्वेंटी इंटू अलेवन या माइनस टू हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। तो इस प्रकार से संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कितना आ गई, M equal minus two hundred twenty. Okay, तो ये रहा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Compound microscope और Simple Microscope पर डिपेंड, और इसके, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है आपको हम नेक्स्ट वीडियो में या डिस्क्रिप्शन में ही डाल देंगे, जिसे आप सॉल्व करके कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके, और अगला वीडियो जो होगा वो Telescope के Magnifying Magnifying Power पर डिपेंड क्वेश्चन होगा, मीन्स दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, ज़्यादा उसी के पूछे जाते हैं। वैसे सरल सूक्ष्मदर्शी और यौगिक सूक्ष्मदर्शी से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत कम पूछे गए हैं, बट जो इम्पोर्टेंट है वो आपके सामने मैंने रख दिया है। ओके, तो आज की टॉपिक बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो आपका दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता पर रिलेटेड Numerical होगा। तो प्लीज़ एक बार फिर से आपसे आग्रह है भाई, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड कमेंट करिए, सपोर्ट करिए। और मैं आगे चल के वीडियो आपको जो है जल्द ही बोर्ड पर दूंगा, क्योंकि मेरी कंडीशन ठीक नहीं है, इसलिए मैं आपको इस ढंग से दे रहा हूँ। अभी समझने का प्रयास करिए और जहाँ प्रॉब्लम होगी कमेंट करेंगे तो हम आपको वैसा वीडियो बना के लाइव देंगे, ठीक है। ओके, धन्यवाद।